सो हेलो दोस्तों वेलकम को आवर चैनल दवाइकर वुक्स आज हम बात करेंगे एक न्यूली लॉंच्ट अपकमिंग बाइक के बारे में जो यामा की तरफ से एक अपकमिंग स्रीज की लॉंच ग्रूप में इंक्लूट किया गया है यामा की आर्टू जो आर्वन फाइफ या तो इस काटगरी के 200 सीसी वाइक्स को कमपीट करेगा तो चलिए इसका कुछ डीटेल्स जान लेते हैं तो ऐसे ही कुछ बाइक लेटेस्ट अपडेट अपडेट अपाने के लिए हमारे तेना जबाइकर बुक्स कॉलेज सब्सक्राइब करें अपनी दोस्तों में सेयर भी कर दीजिए जिससे आपको दोस्तों को भी ये अपडेट पहुच सके तो चलिए स्टार्ट करते हैं वी बादू इस बाइक का लॉंच डेट और प्राइसिंग के बाद आज इस वीडियो की लाष्ट में आपको पता चल जाएगा तो वीडियो को अंतक देखना तो इन में जो आर्वान फाइव आता है आर्वान फाइव का कुछ जो फीचर्स है वो सभी फीचर्स के साथ-साथ क कुछ इंजिन स्पेक्स भी लिक्ष है जो इंजिन स्पेक्स है यह आपको 197cc तक एंजिन प्रुबैट कर दिया जाएगा जो आपको 27 BHP तक पावर प्रुबाइड कर दिया जाएगा जो आपको आच्छा खासा torque के साथ power provide होने से आपको 250cc सेग्मेंट की काई bikes को ये compete करने वाला है और धूल चटाने वाला है तो चलिए इस bike का specs जान लिए और engine power भी जान लिए तो इसका torqueable engine और power specs आच्छा खासा होने के साथ साथ इसका power to weight ratio ही आच्छा होगा तो वह अप यम्मा का bikes के साथ जान ही सकते हैं वह अच्छा कासा weight ratio भी करके ये bikes provide करते हैं customer को और इस bike का pricing बता दूँ जो important है इस bike का pricing आप R15 से include कर सकते हैं 210,000 तक इस bike का pricing आता है तो आपको इस category के 200cc segment की bikes को आप जान सकते हैं 240 से 250 lakhs तक on road top end variant आपको देख सकता है इस category की bikes को जो R2 के नाम से या माने launch करने का सोचा है और trademark भी registered किये हैं इसका कुछ specs और features और आपको जो photos है ये links हुए है जो autorable जो websites होते है रसलाइन websites और आपको जो websites होते हैं जो motto imax about वह सभी websites में आप जाकर देख सकते हैं तो इन में कुछ-कुछ जो features था वह आपको बता दिये और कुछ-कुछ features आएंगे तो आपको वह update कर दूंगा तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ लाइक जरूर कर दिए थैंक्स पर वाचिंग एन ओल्वेज राइट सेफ कि एर वा झाल दो ऑे पाल हैंगे जरूर कने लाइब कर साथ चैनल को सब्सक्राइब को जरूर को सब्सक्राइब